तो गाइज़ पच्चीस हज़ार तक का आपका बजट है और आपने ये फ़ोन देख लिए हैं, इनमें से आपको कोई एक लेना है। मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे OnePlus Nord C E three और यहाँ पे realme 11 Pro, क्योंकि दोनों ही लेटेस्ट मॉडल है और बहुत सारे लोगों के सामने ये दोनों फ़ोन आने वाले हैं। ज़्यादातर जो OnePlus Nord C E three जो फ़ोन है ये बहुत ज़्यादा लोग पिक करने वाले हैं। तो अगर आप देखते हो इन दोनों को एक साथ, realme 11 Pro और OnePlus Nord CE 3 को, तो इन दोनों में से कौन सा बेस्ट रहेगा, कौन सा आपको बाय करना चाहिए। बाकी प्राइसिंग की भी बात करते हो तो यहाँ पे जो OnePlus Nord CE 3 5G जो फ़ोन है वो आपको eight G B and one twenty eight G B का जो वेरिएंट है वो तकरीबन आपको सत्ताईस हज़ार तक देखने को मिलता है जब आप प्राइस देखते हो इसकी। और वहीं पर आप realme 11 Pro 5G को देखते हो तो ये आपको eight G B and one twenty eight G B का जो वेरिएंट है ये आपको चौबीस हज़ार रुपये के करीब देखने को मिल जाता है। इन दोनों में से आपकी कोई एक चॉइस रहने वाली है, तो कौन सा आपको इन दोनों में से बाय करना चाहिए ये वीडियो के एंड तक आपको पता चल जाएगा। आज की वीडियो में इन दोनों के बारे में बात करने वाले हैं। जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, फटाफट से वीडियो शुरू करते हैं। चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को भी सेट कर लेना ताकि ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आपके पास आती रहे। तो गाइज यहाँ पे सबसे पहले अगर लुक की बात की जाए ना तो OnePlus Nord CE 3 जो फोन है वो अभी जो है कि आपको नया देखने को मिलेगा, बिल्कुल नया फोन है और अभी तक इसकी सेल भी स्टार्ट नहीं हुई है। इसकी मैं वीडियो बना रहा हूँ तब सेल स्टार्ट नहीं है। और अगर इसका लुक के बारे में बात करें तो जिनको क्लासिक थोड़ा सा यूनिक सा लुक चाहिए वो OnePlus Nord CE 3 की साइड जा सकते हो, क्योंकि बैक साइड में आप देखते हो तो बैक साइड में ड्यूल रिंग है, उसके अंदर ट्रिपल कैमरा सेटअप है और एक साइड में फ्लैश लाइट दी गई है, बीच में वन प्लस की ब्रांडिंग भी है। बाकी यहाँ पे बिल्कुल फ्लैट पैनल देखने को मिल जाता है, प्लास्टिक पैनल ही बैक साइड में आपको देखने को मिलेगा। साइड में भी यहाँ पे आपको बॉक्सी फ्रेम के साथ ही आपको देखने को मिल जाता है। और OnePlus Nord CE 3 और OnePlus Nord 3 के अंदर आप देखते हो तो अलर्ट स्लाइडर का फर्क है, बाकी पोर्ट्स बटन दोनों के अंदर सेम ही है। यहाँ पे आपको OnePlus Nord CE 3 के अंदर अलर्ट स्लाइडर देखने को नहीं मिलता। सामने की साइड से देखते हो तो यहाँ पे जो है कि फ्लैट डिस्प्ले के साथ ही आपको देखने को मिलता है, बीच में पंच होल देखने को मिल जाता है और उसी के साथ जो आप बेजल्स वगैरह देखते हो इसके अंदर इतने ज़्यादा नहीं है, काफ़ी कम बेजल्स यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। ओवरऑल आप देखते हो तो क्लासिक लुक यहाँ पे आपको OnePlus Nord CE 3 के अंदर आपको देखने को मिलता है। लेकिन जिनको रफ एंड टफ लुक चाहिए वो जा सकते हो realme 11 Pro की ओर, क्योंकि यहाँ पे आप बैक साइड से देखते हो ना काफ़ी बड़ा कैमरा लेआउट यहाँ पे आपको बैक साइड में देखने को मिलता है realme 11 Pro के अंदर। बाकी कैमरा जो लेआउट है वो तो काफ़ी बड़ा है, इसके अंदर फ्लैश लाइट काफ़ी सारी चीज़ें दी गई हैं, लेकिन इसके अंदर कैमरा सिर्फ दो ही दिए हैं। बाकी इतना बड़ा कैमरा आपको देखने को मिलता है। और यहाँ पे आप देखते हो तो नीचे यहाँ पे आपको रियलमी की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आपको अलग अलग लुक में आपको देखने को मिलता है। ये लेदर फिनिश और फ्लैट पैनल भी देखने को मिल जाता है, बैक कलर और काफ़ी जो लुक है वो डिफरेंट है इसके अंदर। सामने की साइड से देखते हो तो ये कर्व डिस्प्ले के साथ देखने को मिलता है और यहाँ पे एक और प्लस पॉइंट आ जाता है कि जिनको कर्व डिस्प्ले का फ़ोन चाहिए वो भी यहाँ पे जा सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे आपको पंच होल देखने को मिल जाता है, साइड से फ्रेम जो है वो बिल्कुल स्लिम रहेगी क्योंकि यहाँ पे आपको कर्व डिस्प्ले देखने को मिलती है। बाकी अगर डिस्प्ले डिटेल्स की बात करते हैं इन दोनों की, realme 11 Pro के अंदर आप डिस्प्ले देखते हो तो यहाँ पे आपको 6.7 इंचेस की 120 हर्ट्ज वाली एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगी, 950 निट्स की यहाँ पे आपको पीक ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है और उसी के साथ 90% का यहाँ पे आपको स्क्रीन टू बॉडी रेशियो भी देखने को मिल जाता है। ओवरऑल आप देखते हो तो यहाँ पे जो डिस्प्ले दी है ना वो काफ़ी अच्छी खासी यहाँ पे आपको कर्व डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले काफ़ी अच्छी है realme 11 Pro के अंदर। वहीं पर आप डिस्प्ले देखते हो OnePlus Nord CE 3 के अंदर तो यहाँ पे आपको 6.7 इंच की डिस्प्ले देखने को मिलेगी। इसके अंदर भी 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है। यहाँ पे आपको फ्लूइड एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है। डिस्प्ले के मामले में इन दोनों में से पूछो तो यहाँ पे जो बैटरी डिस्प्ले है वो एक ही चीज़ मैं बोल सकता हूँ कि realme 11 Pro के अंदर आपको थोड़ी सी बेटर डिस्प्ले देखने को मिलेगी, क्योंकि यहाँ पे कर्व डिस्प्ले भी है, काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहने वाला है, फीचर्स भी इसके अंदर आपको डिस्प्ले के अंदर ज़्यादा देखने को मिलते हैं। तो जिनको एक अच्छी डिस्प्ले का फ़ोन चाहिए वो realme 11 Pro ले सकते हो। अगर यहाँ पे इन दोनों के अंदर चिपसेट की बात करें तो यहाँ पे जो realme 11 Pro के अंदर आप देखते हो तो यहाँ पे MediaTek Dimensity 7050 का यहाँ पे आपको प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो कि सिक्स एन एम पे बेस्ड है। यहाँ पे आपको ये ठीक ठाक परफॉर्मेंस निकाल के दे देता है और इससे भी जो कम प्राइस के फ़ोन है उनके अंदर भी ये चिपसेट आपको देखने को मिल जाता है। और उसी के साथ यहाँ पे आप OnePlus Nord CE 3 के अंदर देखते हो तो यहाँ पे जो प्रोसेसर है वो थोड़ा बेटर प्रोसेसर है यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको Qualcomm Snapdragon 782G का प्रोसेसर यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, जो कि सिक्स एन एम पे बेस्ड है। यहाँ पे एक चीज़ बोल सकता हूँ, यहाँ पे जो जिनको गेमिंग करनी है साथ में OnePlus Nord CE 3 भी लेना चाहते हैं तो या फिर realme 11 Pro लेने वाले हैं, तो इन दोनों में से अगर गेमिंग के लिए आपको ज़्यादा अच्छा चाहिए तो यहाँ पे OnePlus Nord CE 3 जो फ़ोन है वो आपको बेटर परफॉर्मेंस निकाल के दे देगा, क्योंकि यहाँ पे आपको L P D D R four X की रैम देखने को मिलती है और उसी के साथ U F S three point one की स्टोरेज टाइप यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छे फीचर्स देखने को मिलते हैं OnePlus Nord CE 3 के अंदर। अगर यहाँ पे आप बैटरी के डिपार्टमेंट की भी बात करते हो तो यहाँ पे realme 11 Pro के अंदर पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, सिक्सटी सेवन वोल्टेज की यहाँ पे आपको फास्ट चार्जिंग देखने को मिलेगी। उसी के साथ आप OnePlus Nord CE 3 के अंदर आप देखते हो यहाँ पे भी आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिलेगी, लेकिन यहाँ पे आपको एटी वोल्टेज की फास्ट चार्जिंग देखने को मिलती है। यहाँ पे जो एटी वोल्टेज की फास्ट चार्जिंग है वो यहाँ पे आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी। इसके अंदर भी यहाँ पे आपको फीचर्स अच्छे देखने को मिल जाते हैं। अभी यहाँ पे कैमरा डिटेल के अंदर भी थोड़ी कंफ्यूजन होती है, क्योंकि यहाँ पे आप realme 11 Pro के अंदर देखते हो तो मेन कैमरा यहाँ पे आपको 100 मेगापिक्सल का देखने को मिलता है।
टू मेगापिक्सल का यहाँ पे आपको डेप्थ कैमरा देखने को मिल जाता है। और उसी के साथ आप OnePlus Nord CE three के अंदर देखते हो तो यहाँ पे आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलता है। फिफ्टी मेगापिक्सल का मेन कैमरा है, एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और टू मेगापिक्सल का यहाँ पे आपको मैक्रो लेंस देखने को मिलता है। बाकी मेन कैमरा इन दोनों में देखते हो तो यहाँ पे हंड्रेड मेगापिक्सल का दिया है realme 11 Pro के अंदर, तो लग सकता है कि हंड्रेड मेगापिक्सल का आपको ज़्यादा बेटर क्वालिटी देगा, लेकिन ऐसा नहीं है। यहाँ पे जो OnePlus Nord CE three के अंदर जो कैमरा है फिफ्टी मेगापिक्सल का मेन कैमरा है, यहाँ पे आपको सेंसर काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको सोनी का I am x eight ninety का यहाँ पे आपको सेंसर देखने को मिलता है, जिसकी वजह से जो काफ़ी अच्छी खासी फ़ोटो ये निकाल के दे देगा। ये जो सेंसर है ये आपको फ्लैगशिप डिवाइसेस में देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ पे भी आपको जो है कि काफ़ी अच्छा सेंसर देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको कैमरा के मामले में भी OnePlus Nord CE three आपको काफ़ी आगे देखने को मिलने वाला है। और इन दोनों के अंदर ही सेल्फी कैमरा आप देखते हो तो सिक्सटीन मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा इन दोनों के अंदर देखने को मिल ही जाते हैं। और यहाँ पे अदर फीचर्स की भी बात करते हैं तो यहाँ पे जो प्लस पॉइंट है वो आपको चार प्लस पॉइंट तो है कि OnePlus Nord CE three के अंदर देखने को मिलते हैं, लेकिन तीन अलग जो फीचर्स हैं वो आपको one Realme 11 Pro के अंदर देखने को मिलते हैं, लेकिन आपको जो चाहिए वो रख सकते हो। OnePlus Nord CE three के अंदर देखते हो तो यहाँ पे जो बेटर सीपीयू देखने को मिलता है, और realme 11 Pro के अंदर देखते हो तो यहाँ पे डिस्प्ले अच्छी देखने को मिलती है। अगर यहाँ पे कैमरा की बात करते हैं तो OnePlus Nord CE three के अंदर आपको कैमराज अच्छे देखने को मिलते हैं। यहाँ पे जो realme 11 Pro है उसके अंदर आपको ज़्यादा स्टोरेज का ऑप्शन देखने को मिलता है, और यहाँ पे जो फास्ट स्टोरेज है ना वो आपको यहाँ पे OnePlus Nord CE three के अंदर देखने को मिलती है। और यहाँ पे जो डिज़ाइन है वो सब्जेक्टिव चीज़ है, किसी को realme 11 Pro पसंद आएगा या फिर OnePlus का भी पसंद आएगा, तो यहाँ पे ये एक सब्जेक्टिव चीज़ है। बाकी यहाँ पे जो फास्ट चार्जिंग है वो भी यहाँ पे आपको OnePlus Nord CE three के अंदर देखने को मिलती है। यहाँ पे ओवरऑल आप देखते हो तो ज़्यादातर जो फीचर हैं यहाँ पे सिर्फ डिस्प्ले को छोड़ के वो ज़्यादातर फीचर जो है कि OnePlus Nord CE three के अंदर आपको देखने को मिलते हैं। लेकिन अगर आपको डिस्प्ले बेटर चाहिए तो आप realme 11 Pro ले सकते हो अगर आपको कर्व डिस्प्ले का फ़ोन चाहिए। बाकी ज़्यादातर फीचर आपको OnePlus Nord CE three के अंदर आपको काफ़ी अच्छे खासे देखने को मिलते हैं। आपका ओपिनियन क्या है इन दोनों में से वो भी आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। बाकी OnePlus Nord CE three का जो प्राइस है वो अभी थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है। जब भी कभी सेल आए, ऑफर वगैरह आपको काफ़ी अच्छे मिले, तब आप जो है कि ये फ़ोन ले सकते हो। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।